पिंजोर रधपूर कलोनी की एक 45 वर्षिय महिला करोना पॉजिटिव पाई गई मौके से मिली जानकारी के मुताबिक पिंजोर थाना के S.I. नसीर सिंग वह अन्य पुलिस कर्मी पंचकुला के डॉक्टरों की टीम के साथ महिला को लेने के लिए रधपूर कलोनी पहुँचे वहाँ पर वह महिला दिमागी तोर से हालत ठीक ना होने के कारण इधर उधर भाग गई पहले पुलिस ने रॉनक होटल के पास से उसे पकड़ने की कोशिश की लेकिन वह भाग कर रधपूर कलोनी में कुएं के पास पहुँची और उक्त महिला का घर भी वही था और डॉक्टरों की टीम उसे पकड़ने के लिए कुएं के पास पहुँची पर वह महिला वहां भी नहीं मिली और इधर उधर छुपती रही लेकिन सौस्ते विभागव पुलिस कर्मियों की सांसे फूल ने वकड़ी महनत के बाद महिला को काबू किया गया उप्त महिला को पकड़वाने के लिए पूरव सरपंच स्वर्गय जीत सिंग के सुपुत्र बाला सिंग ने अपनी बहादुरी का सबूत देते हुए अपनी पूरी ताकत लगा दी और उप्त महिला के बेटे ने भी उन्हें समझा कर डॉक्टरों की टीम के साथ भेज दिया लेकिन इस दोरान रातरी करीब दस बजे कर समय बहुत से पुरुष्व महिलाएं महिला को पकड़े जाने का द्रेश्य अपनी छटों पर चड़कर देख रहे थे यह मीरा कुमारी है थोड़ी सी दुमाग से भी इसको थोड़ा से कम है इसको आज पहले ले गए थे थोड़ा से इसके दुमाग की वज़े सी यह अब इसकी बच्चों को और दो बेटियों को और इसको लेके गए थे यह उनके पास से कहीं मिस निकल गई वहाँ से और यह अब काफी देर के इसको ढूंड रहे थे हम हमारे महले के लड़के भी लगे हुए थे और सारे लगे हुए थे सब्सक्राइब और हूँ अब यह किसी के बात्रूम में शिपी हुए थी वहां से हमने इसको को प्रपर किती्ट इसको शुर में पीटर लूर से पता लगा था हमारे को तो तो हम्ने उद्र महले में फॉन करके जो लड़के उनक को बता है उन्होंने फिर थोड़ी देर पहले फॉन भी आया था भी अब दुल्लापुर में गूम रही है फिर मैंने का भी इसके पर निगा रखो जब तक यह घर आएगी इसको इसके बेटे को समझा दो भी जब आए तो इसको अंधरी बंद कर लेना और रोक के इन्फोर्मेशन देन हमारे को हम आगे देंगे भी बताएंगे भी इसको कहीं जाने नहीं देना कितनी गुमर है कि यह 15 साल के गरीब उमर है यह थोड़े दिन पहले इसका पती भीहार में रहता था यह महले वालों को इसके घर वाले को हमने ही बलवाया है कि यह तंक कर रही है ऐसा नहीं कुई काम कर लिए यह थोड़ी सी दमाग से अफसेट चल रही है